हाँ जी स्टूडेंट, चलिए स्टार्ट करते हैं हम। और स्टार्ट हम कर चुके थे। पहला हमारा था share capital, जैसा हमने देखा था कि 20 नंबर का ये चैप्टर है और क्या-क्या देखने थे इसके अंदर वो सारी चीज़ों पे हमने डिस्कशन कर लिया था। हमने देखा था कि काइंड ऑफ शेयर्स कितने होते हैं, या तो इक्विटी शेयर होगा या प्रेफरेंस शेयर होगा। इसके अंदर फिर हमने, आ, डिफरेंशियल वोटिंग राइट के शेयर्स देख लिए थे, प्रेफरेंस शेयर देख लिया, टाइप ऑफ प्रेफरेंस शेयर देख लिया, और हमने कहाँ तक कर लिया, कर लिया हमने buy back of shares, बहुत इंपॉर्टेंट मैंने बताया था, और बोनस शेयर तक हमने कर लिया था, और डिफरेंस देख लिया था हमने किसमें सर, राइट शेयर और बोनस शेयर में। ठीक है, अब आएंगे difference between the shares and stock. तो सबसे पहले हमें समझना होगा concept, what is the share and what is the stock. ठीक है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो शेयर एंड स्टॉक बहुत सिंपल सी बातें हैं और बहुत सिंपल से पॉइंट से हम इसको समझ सकते हैं। मान लेते हैं एक्स वाई जेड लिमिटेड का आपको कंपनी का शेयर लेना है। ठीक है, X Y Z limited company का शेयर लेना है। इन्होंने 5000 शेयर इशू किए, इन्होंने 5000 शेयर को इशू कर दिया। नाउ आप इस कंपनी के शेयर्स को लेना चाहते हैं। दो तरीके के व्यक्ति हैं। पहला मैं बता रहा हूं कि इन्होंने कहा कि भैया मुझे, मुझे आपकी कंपनी के शेयर्स लेना है, 2 शेयर। कंपनी ने कहा ओके ले लो। ये अगर कहता मुझे आपके कंपनी के लेने हैं 10 शेयर, कंपनी ने कहा ओके ले लो। इसने कहा कि मुझे कंपनी के शेयर्स लेने हैं 1 शेयर, कंपनी ने कहा ले लो। इसने कहा कि मुझे कंपनी के लेने हैं आधे शेयर, तो ये अलाउड तो लॉ ही नहीं करता, किसी कंपनी के हम आधे शेयर तो ले ही नहीं सकते। यानी एक शेयर होल्डर ने कंपनी से जितनी बार भी शेयर मांगा दे दिया, एक्सेप्ट आधे शेयर की बात हो रही है। लेकिन एक और शेयर होल्डर है और कंपनी का थोड़ा सा नजरिया बदल गया। इसने बोला कि भाई मुझे 5 शेयर चाहिए, 5 शेयर। कंपनी ने बोला नहीं मिलेगा। इसने बोला 8 शेयर चाहिए, कंपनी ने बोला नहीं मिलेगा। इसने बोला 10 शेयर चाहिए, कंपनी ने बोला नहीं मिलेगा। तो भाई ये शेयर होल्डर बोलेगा फिर देगा कितना भाई, 8 नहीं दे रहे 10 दे रहा। कंपनी ने बोला कि हमारी कंपनी का आप शेयर खरीदना चाहते हैं तो कम से कम आपको 100 खरीदना पड़ेगा। यानी एक लॉट बना दिया, 100 से कम तो खरीद ही नहीं सकते। सिंपल सी बात है, स्लीपर खरीदने जाते हो एक पैर का स्लीपर खरीद सकते हो क्या? नहीं खरीद सकते।
ऐसा ही कंपनी ना ग्रुप बना देता है कि इतने शेयर्स तो आपको लेने ही पड़ेंगे, कम से कम इतने। जब हम आईपीओ अप्लाई करते हैं ना तो आईपीओ अप्लाई में भी ऐसा ही होता है कि मिनिमम इतने शेयर का लॉट होता है वो, ठीक है ना। तो लॉट तो खरीदना ही पड़ेगा। जैसे कि कई बार होलसेल दुकान पे जाते हो आप, तो मैं कई बार मैंने ऑब्जर्व किया है कि मैं कई बार क्लॉथ को पहले जब छोटा था तो सस्ते में लेने के लिए यहाँ पे टैंक रोड था, हम सोचते थे वहाँ चले जाते हैं। टैंक रोड बहुत बड़ी मार्केट है क्लॉथ के, बॉयज क्लॉथ के लिए स्पेशली। तो वहाँ पे हम जाते थे ना लेने के लिए, अगर मैंने बोला कि सर एक जीन्स दे दो मुझे, तो वो मना कर देते थे, बोलते भाई कम से कम तो छह पीस लेना पड़ेगा तुम्हें, यानी वो होलसेल एक लॉट में बेचता है। तो जब कभी भी अपना कोई भी कंपनी अपने शेयर को एक लॉट या एक ब्लॉक में कर दे तो उसे बोलेंगे स्टॉक, और जब सिंगल ले लो आप, दो ले लो, तीन ले लो, तो उसको क्या बोल देंगे हम, शेयर्स बोल देंगे। बस ये फर्क है हमारा स्टॉक और शेयर में, और नथिंग एल्स, कुछ ऐसा फर्क है। चलिए फटाफट देख लेते हैं, अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है तो फटाफट से डिफरेंस भी समझ में आएगा। कहता है share may be taken fully paid up but stock always fully paid up. Share जो हो सकता है वो दस रुपए का आठ वाला भी चलेगा, लेकिन स्टॉक हमेशा फुल्ली पेड अप ही लेना पड़ेगा। स्टॉक हमेशा कैसे होगा हमारा, फुल्ली पेड अप, ठीक है। कहता है a share nominal value where the stock no nominal value. Share का फेस वैल्यू कितना होता है, दस रुपए। इसका कोई फेस वैल्यू नहीं, इसका तो लॉट ही होता है कि भाई इतने का खरीदना पड़ेगा तुम्हें। A share can not be transfer in small function. कहता है शेयर को हम स्मॉल फंक्शन में, while the stock can be transfer any function. मतलब अब एक शेयर लिया है तो भैया एक ही ट्रांसफर करोगे ना, ऐसा थोड़ी आधा ट्रांसफर कर दोगे। लेकिन जब आप स्टॉक लोगे तो स्टॉक के अंदर एक शेयर नहीं है, स्टॉक के अंदर काफी शेयर है, तो उसको छोटे छोटे पार्ट में भी आप बेच सकते हो। ऑल शेयर भी डिस्टिंग आपका distinct number except when held by demat form. कहता है कि हर शेयर शेयर्स का एक अलग नंबर होता है, जैसे चार शेयर, पांच शेयर, छह शेयर, सात share. While the stock disclose the consolidated, consolidated का मतलब क्या होता है कि एक बंच, एक लॉट के अंदर, तो consolidated number value of shares capital, fraction of the stock not to be bear any number. अब जैसे मान लो वो तो कहीं पे भी नहीं होता कि आप बोलो कि भैया आपको सौ मांग रहे हो, आपको मुझे निन्यानवे दे दो, तो बोलेगा नहीं अलाउड है भाई, आपका लॉट कितने का है, सौ का है तो सौ ही मिलेगा। डिफरेंस करके जाना है बस आपको। All share are equal denomination, मतलब एक शेयर, दो शेयर, तीन शेयर, स्टॉक में भी अनइक्वल अमाउंट, इसका अमाउंट अलग हो सकता है, लॉट सौ का है, दो सौ का है, इस तरीके से। Unlike share and stock can not be directly issue is the first instant only fully paid up और कन्वर्ट इनटू the stock. हम शेयर्स को स्टॉक में कन्वर्ट कर सकते हैं, जैसे मेरे पास दस शेयर है तो उसको किस में कन्वर्ट कर देंगे हम, स्टॉक में, कि एक लॉट हो गया भैया तुम्हारा दस का, ठीक है। तो बेसिकली ये फर्क है, बहुत छोटा सा था। अब इसके बाद हम देखेंगे काफी इंपॉर्टेंट है ESOP, ESOP employee stock option plan. Accounts में भी है, अकाउंट्स में मैं कल रिवीजन करवा दूंगा अकाउंट्स के अंदर, तो आज देख लेते हैं ESOP होता क्या है। पहले थोड़ा समझ लेते हैं कि भैया ESOP है क्या। देखो जैसे एक्स, वाई और जेड लिमिटेड कंपनी है, और इन दिनों ना मैं बहुत ज़्यादा देख रहा हूँ कि मुझे एक ऐसा कोई भी काम करने वाला नहीं मिल पा रहा मुझे अपने इसमें, जिससे कि मेरे जो है बच्चों के अच्छे से डाउट वगैरह सारी चीज़ें ले पाए, या फिर मेरा सारा काम एक तरीके से ना क्योंकि मैं ही काम में उलझा रहता हूँ बहुत सारे काम में, तो तो मैं सोच रहा हूँ कोई ऐसा बंदा तो मिले यार जो एक्सपर्ट है। मैं बुलाता हूँ काम करने के लिए, कोई बोलता है कंप्यूटर आता है, मैंने बोला चलिए बैलेंस शीट टाइप करके, ये तो नहीं आता है, ले भाई। इसके बाद मैंने बुलाया चल तेरे को पीपीटी पे काम आता है, ये सारी चीजें बना के दिखा, करके दिखा, बोलता है सर ये तो नहीं आता मुझे, हमने तो ये सिखाया ही नहीं, वो बहुत पहले करा था भूल गए थे, कंप्यूटर की नॉलेज कुछ नहीं है, बस सर्टिफिकेट लेके बैठे हैं। मैंने बोला चल तेरी स्पीड कितनी है, बोलेंगे तो बीस है मेरी स्पीड, पच्चीस है स्पीड, और जब मैं टाइपिंग करने दूंगा तो सर टाइम लग रहा है छोटे से। तो मैं इन दिनों ना बहुत परेशान हूँ एम्प्लॉय को लेके। सेल्स के लिए मैं बोलता हूँ कि भैया सेल्स करिए, आपको जो भी होगा बच्चे आएंगे तो मैं आपको कमीशन दे दूंगा। वो सबसे पहले बोलते हैं सैलरी कितनी होगी, बात करने की अकल नहीं है, पहले पूछ लेते हैं कि सैलरी कितनी होगी। तो अच्छे एम्प्लॉय ढूंढने में मुझे कम से कम छः महीने हो गए। मैं सोच रहा हूँ भैया तू मेरे से बीस हजार रुपये सैलरी ले ले, लेकिन काम बीस हजार वाले मुझे काम चाहिए, तब मैं तो बीस हजार दे पाऊंगा ना। तो इसका मतलब मैं कितना परेशान हूं ना इन दिनों, और ये रियलिटी है, मैं ऐसा नहीं कि एग्जाम्पल के लिए बोल रहा हूं, मैं खुद देख रहा हूं। मुझे एक अच्छा चाहिए सेल्स वाला पर्सन चाहिए, दो तीन मुझे अच्छा जो कि सेल्स कम्युनिकेट कर पाए। मैं चाहता हूं कि जो मेरे पेड वाले स्टूडेंट हैं उनको twenty four into seven customer care दे दूं, रात में भी एक को सेटिंग दे दूं कि कस्टमर, और ऐसा बच्चा होगा जो डाउट सॉल्व कर पाएगा, जो टैलेंटेड है छोटे मोटे, जो डाउट नहीं सॉल्व कर पाएगा तो लास्ट में तो मैं ही हूँ ही, बाकी बच्चों को जो भी क्वेरी है, तो ऑलराउंडर टाइप का मुझे मिल नहीं रहा है इस टाइप का ना। तो एक्स वाई जेड लिमिटेड मान लेते हैं एक कंपनी है और उसका एक बहुत ही होनहार एम्प्लॉई है, एक बहुत ही होनहार एम्प्लॉई है, बहुत बढ़िया एम्प्लॉई, फर्स्ट क्लास, सारे काम बिल्कुल कर रहा है। तो अब बताओ क्या ये कंपनी चाहेगा, या मेरे पास ही मान लो कोई ऐसा एम्प्लॉय मिल जाए जो सब कुछ काम संभाल रहा है बड़े दिनों के बाद, क्या मैं चाहूंगा कि ये मेरे पास से छोड़ के चले जाए? मैं कभी भी नहीं चाहूंगा। मैं बोलूंगा यार ये बंदा चले गया तो इतना सारा काम संभाल रखा है तो वो कैसे करेंगे, फिर दोबारा दिक्कत आ जाएगी। तो मैं कभी नहीं चाहूंगा ये छोड़ के जाओ, और एम्प्लॉय भी नहीं चाहता कभी भी छोड़ के जाओ। एम्प्लॉय के ना कान भरने वाले बहुत होते हैं, कान भरने का मतलब समझते हो ना, दूसरे बोलेंगे तू इतने काम कर रहा है, तेरी बीस हजार सैलरी, मैं तो पच्चीस ले रहा हूँ भाई, मैं तो कुछ काम नहीं करता, तू तो इतना काम करता है, तू कहाँ काम कर रहा है यार, तू ये काम कर। तो इसके कान भरने वाले, तो एम्प्लॉय का दिमाग खराब हो जाता है, यार हमें भी यहाँ से क्या कर देना चाहिए, छोड़ के कहीं और अप्लाई करना चाहिए। तो एम्प्लॉय भी चोरी चुपके क्या करता है सर, एम्प्लॉय चोरी चुपके ना कहीं ना कहीं अप्लाई करने लग जाता है और हमसे झूठ बोलने लग जाता है कि भाई सर मैं आज ना आ नहीं पाऊंगा, तबीयत खराब है, और पता चल रहा है कहीं इंटरव्यू देने के लिए गया है, वहां सिलेक्शन होते ही फट से मेरे पास से छोड़ के चला जाएगा। तो ये मेरे को भी पता है और सबको पता है ये चीज होती है। तो मैं क्या करूंगा, बोलूंगा एम्प्लॉय तू ज्यादा चालाक है, अब देख तेरी सैलरी बीस हजार है और मैं तेरे को ना दो लाख रुपए का शेयर दे रहा हूं, और जो दो लाख रुपए का शेयर दे रहा हूं ना, और ये मार्केट में इसकी कीमत पांच लाख है, लेकिन तू मुझे पांच हजार रुपए दे दियो बस। यानी एक तरीके से दो लाख का शेयर दिया, मार्केट में वैल्यू कितनी है उसकी, पांच लाख, मेरे को पांच हजार रुपए दे दिया। एम्प्लॉय खुश, यार पांच लाख का सामान कितने में मिल रहा है मुझे, पांच हजार में, लेकिन दो साल बाद दूंगा तेरे को मैं ये। अगर दो साल तक तूने नौकरी करा उसके बाद दूंगा मैं, अगर दो साल से पहले तूने नौकरी छोड़ दिया तो भूल जाइए, दूंगा ही नहीं मैं तेरे को फिर। अब ये एम्प्लॉय क्या होगा, मेरे से बंध जाएगा। कितने साल के लिए, दो साल के लिए। दो साल जैसे कंप्लीट होगा फिर लालच दे दूंगा इसको मैं। देखिए बिजनेस के अंदर पैसे मैटर नहीं करते, बिजनेस के अंदर मैटर करता है कि आपके साथ कितने एम्प्लॉय जुड़ के काम कर रहे हैं। तो आप सोचो सर पांच लाख छह लाख देने के लिए तैयार होती है बहुत सारी कंपनी। मैंने बीच में एक सुना था कि गुजरात के एक डायमंड ट्रेडर ने क्या करा था, अपने सभी एम्प्लॉय को कार गिफ्ट दिया था, सभी एम्प्लॉय को। ऐसे ऐसे बहुत सारे न्यूज़ सुनते होंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि उसे पता है कि एम्प्लॉय से ही ऑर्गेनाइजेशन चलता है, बिना एम्प्लॉय के ऑनर अकेला कुछ भी नहीं कर सकता। अगर मान लो मैं सब अकेला करूं, वीडियो एडिटिंग भी करूं, वीडियो भी बनाऊं, पढ़ाऊं भी, सब काम करूं, तो भैया दिन में तो आधी वीडियो आएगी आपके पास, एक भी नहीं पहुंच पाएगी ऐसे केस के अंदर। तो तो ये सारी चीजें हैं। तो अब हमने एम्प्लॉय को जो ऑप्शन दिया है ना कि भैया ये तुम्हें दो लाख रुपए के तुम्हें शेयर मिल जाएंगे, that is option दे रहे हैं। किसको दे रहे हैं? एम्प्लॉय को। कब मिलेंगे? दो साल के बाद, एक कुछ फिक्स टेन्योर के बाद। ऑप्शन है कि आप इसे लेना चाहते हो तो ले लेना, वरना मत लेना, आपकी मर्जी है। लेकिन मैं थोड़े से पैसे तो ले ही रहा हूं इससे, पांच हजार रुपए, ठीक है ना। तो जनरली ये डिस्काउंट पे इशू किया जाता है कई बार। तो सर क्वेश्चन मुद्दा क्या आता है सर, देख लेते हैं। एम्प्लॉय क्या नाम देख लो, एम्प्लॉय मतलब ये वर्कर है, स्टॉक इसको शेयर, शेयर को भी अभी बताया था ना, स्टॉक बोलते हैं, आपको अभी पता होगा, पहले देखा। एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन, ऑप्शन मतलब इसके ऊपर मर्जी है खरीदे या फिर ना खरीदे, इसे स्टॉक बोल देते हैं। सेक्शन टू सबसेक्शन थर्टी सेवन क्या कहता है, of companies act 2013 define employee stock mean the option given to the director. और इसमें कौन कौन से एम्प्लॉय होते हैं, हाई लेवल के एम्प्लॉय को रोकेंगे। ऐसे थोड़ी है कोई भाई दिहाड़ी काम करने आ रहा है उसके आगे हाथ पैर जोड़ ले भाई मत जा तू, दिहाड़ी वाले तो डेली मिल जाएंगे मजदूर। कौन से एम्प्लॉय को रोकना है, जो स्किल्ड है, टॉप लेवल पे है, जो कि बहुत अच्छा मेरा संभाल रहे हैं। ऑप्शन गिवन तो किसको, डायरेक्टर, ऑफिसर, ऑफिसर कौन से रैंक के होंगे, अपर रैंक के होंगे। Employee of company of holding company और सब्सिडरी, चाहे मेरी कंपनी के अंदर हो चाहे सब्सिडरी कंपनी के अंदर एम्प्लॉय हो, टैलेंटेड एम्प्लॉय, कंपनी और companies, if any which gives the director और such gives director offer to employee, कहता है कि if any which gives such director, officer और employee the benefit right to purchase, उसको राइट कर दे देंगे कि परचेज कर सकते हो, और सब्सक्राइब द शेयर, और शेयर्स को ले सकते हो कंपनी फ्यूचर डेट पे प्री डिटरमाइंड प्राइस।
आप फ्यूचर में खरीदना लेकिन मिलेगा इतने का ही, उस दिन क्या भाव रहेगा मतलब नहीं है, मिलेगा आपको इतने का ही। तो उस चीजों को क्या कहते हैं हम, ESOP कह देते हैं, सिंपल। सर ESOP हर कंपनी इशू कर सकती है क्या? क्योंकि हमें कंपनी एक्ट के, अगर हमें कोई कंपनी चला रहे हैं तो कंपनी बिना कंपनी लॉ के परमिशन के कोई काम नहीं कर सकती। यानी हम सारे काम किसके अकॉर्डिंगली कर रहे हैं, कंपनी एक्ट के अकॉर्डिंग कर रहे हैं। तो ऐसे थोड़ी है शेयर्स किसी को भी दे दो नहीं दे दो। तो कुछ कंपनी के रूल के प्रोविजंस भी हैं। क्या प्रोविजंस है उनके? कहता है एम्प्लॉय अंडर ESOP स्कीम में क्या कहता है, एम्प्लॉय यानी worker, rule 12 of the company share capital debenture rule 14, क्या क्या इसके अंदर प्रोविजंस दे रखे हैं। कहता है a permanent employee of the company who have working in India और आउटसाइड इंडिया, किस किस को मिलेगा? कहता है कि एम्प्लॉय का मतलब है क्या कि कोई भी एम्प्लॉय इंडिया, इंडिया में काम कर रहा हो चाहे हमारे लिए इंडिया के बाहर काम कर रहा हो, वो बिजनेस का एम्प्लॉय ही माना जाएगा, उसको दिया जाएगा। क्या किस चीज का मीनिंग मैंने बताया? Employee under the ESOP scheme, employee कौन होगा इस ESOP के अंदर, पार्ट टाइम फुल टाइम। तो बोलता है जो भी परमानेंट काम कर रहा है उसको एम्प्लॉय मानेंगे, पार्ट टाइम वालों को यहाँ पे नहीं बोला गया। एक डायरेक्टर ऑफ द कंपनी, उसको भी हम ले लेंगे, whether whole time director but exclude the independent director. साहब इंडिपेंडेंट डायरेक्टर से इसको अलग करके हम रखेंगे, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर नहीं होगा। An employee as defined clause, employee defined clause और सब्सिडरी इन आउटसाइड इंडिया, कोई भी एम्प्लॉय जो डिफाइंड क्लॉज ए और बी, ए और बी का मतलब ये ए पार्ट था, ये बी पार्ट था, ठीक है। Subsidiary in India outside India, holding company और an associate company but does not include, लेकिन include, but does not included, ठीक है। मतलब सिंपल से यहाँ पे ना एक लाइन मिसिंग रह गया मेरे ख्याल, डज, अच्छा does not include an employee who is promoter, promoter नहीं होगा, कहीं प्रमोटर सोचे अपने आप को ESOP दे रहा है, भाई मालिक अपने आप को थोड़ी ना भी दे सकता है। Belongs to promote the group और director who either himself through relative, उसके रिलेटिव नहीं होंगे, बॉडी इनकॉर्पोरेट नहीं होंगे और ये सब नहीं होंगे। तो सिंपल से कहने की बात है, इसके अंदर हमने क्या समझा, एम्प्लॉय कौन है, पार्ट, अ, परमानेंट एम्प्लॉय हो सकता है, चाहे इंडिया में काम करे चाहे इंडिया के बाहर काम करे। दूसरा आपका होल्डिंग कंपनी का हो चाहे सब्सिडरी कंपनी का है, वो भी एम्प्लॉय होगा, इन, इनको एम्प्लॉय नहीं माना जाएगा। डायरेक्टर सारे एम्प्लॉय हैं उसको दिए जाएँगे, लेकिन इंडिपेंडेंट डायरेक्टर इसके अंदर इंक्लूडेड नहीं होंगे। डायरेक्टर वाले चैप्टर में अच्छे से पढ़ेंगे डायरेक्टर। अब प्रोविजन क्या, अगला प्रोविजन क्या कहता है, प्रोसीजर रिक्वायरमेंट, क्या क्या प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा। कहता है कि approval of ESOP scheme by the member of the company by of special resolution. यानी सर आप जब ESOP किसी को दोगे तो यानी किसी एम्प्लॉय को आप फ्री में शेयर दे रहे हो, और कंपनी का मालिक कौन होता है सर, शेयर होल्डर होता है। कंपनी का मालिक जब शेयर होल्डर है तो शेयर होल्डर से परमिशन लेंगे ना कि भाई हम एक एम्प्लॉय को रोकने के लिए इसको सस्ते में शेयर दे रहे हैं, तो जब उससे परमिशन लेंगे तो कौन सा रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा, स्पेशल रेजोल्यूशन। मैंने पहले ही एजीएम का चैप्टर करा दिया है इसलिए ताकि आपको पता चल जाए स्पेशल रेजोल्यूशन क्या होता है। वहां पे कम से कम कितनी वोटिंग होनी चाहिए सर, 75% वोटिंग है तो स्पेशल रेजोल्यूशन पास हो जाएगा।
A separate resolution in case of grant ESOP to the employee of the subsidiary holding company grant ESOP identified employee equal to excluding 1% issue capital. अगर 1% से आप ज्यादा ESOP दे रहे हो तो इसके लिए सेपरेट रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा और एक स्पेशली तरीके से चलना पड़ेगा, क्योंकि 1% बहुत बड़ा नंबर होता है कंपनी के शेयर्स के अंदर, ठीक है ना। The explanatory statement to the disclose the explanatory, explanatory क्या होता है, वो स्टेटमेंट जिसके अंदर एक्सप्लेन किया जाता है, डिस्कस प्रिस्क्राइब डिटेल, क्या क्या डिस्कस, नंबर होगा शेयर, शॉप किसको दिया जा रहा है, अप्रेजल प्रोसेस क्या था, रिक्वायर्ड, मतलब एम्प्लॉय की सारी और शेयर्स की सारी जानकारी दी जाएगी। ये था हमारा क्या टोटल देखा जाए तो ESOP 1%। कुछ बच्चे सोच सकते हैं सर 1% में क्या अप्रूवल लेना, बहुत बड़ा नंबर होता है। अगर मैं बात करूं टाटा कंपनी, टाटा कंपनी के अंदर कौन है ऑनर अभी रतन टाटा, उनके पास पता है कितना शेयर है, बस 16% शेयर है, बाकी शेयर है ही नहीं, बाकी सारे शेयर ट्रस्टी के पास है। 16% शेयर होने के बाद इतना पावरफुल इंसान है उसके अभी इसके अंदर, तो अब 1% वाला भी कितना पावरफुल हो सकता है, क्योंकि कंपनी में शेयर्स करोड़ों में होते हैं और एक शेयर की वैल्यूएशन बहुत होती है। तो ये था हमारा शेयर्स को देने से पहले के क्या रेजोल्यूशन होंगे। इसके बाद प्रोविजन रिलेटिंग क्या कहता है, अदर रिक्वायरमेंट, कुछ अदर रिक्वायरमेंट भी है रूल नंबर 12 में, जैसे मिनिमम आपको एक साल, किसी भी एम्प्लॉय को ऐसे नहीं बोलेगा तू 6 महीने रुक जा मैं तेरे को शेयर दे दूंगा, कम से कम उसे कितने दिन काम करवा लेना है, एक साल काम करवाने के बाद ही ये ऑफर दे सकते हो। नॉन ट्रांसफरेबल, और ऐसा नहीं है कि एम्प्लॉय एक साल काम कर लेता है और बोलता है यार मेरे पे पैसे तो नहीं है, मेरा भाई खरीद लेगा शेयर, दे दोगे सर? नहीं भाई, तेरे को दिया गया है, तू ही खरीद सकता है, दूसरे को नहीं दे सकता। Unvested ESOP vest death of permanent incapable employee, कहता है कि हम किसी और को दे सकते हैं अगर इन केस डेथ हो जाए उस एम्प्लॉय के तो उसको मेंबर को दिया जा सकता है। कहता है disclosure of prescribe detail in the director report and जो भी होगा इसे डायरेक्टर रिपोर्ट के अंदर हम डिटेल में डालेंगे किसको दिया है। मेंटेनेंस ESOP रजिस्टर, और ESOP का एक सेपरेट रजिस्टर बनाना पड़ेगा कि किस किस को कितने शेयर दिए जाने हैं फ्यूचर के अंदर।